Hello friends, my name is Ranjeet और आप देख रहे हैं Ranjeet Digital Marketing Expert. और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं GST से क्या होगा सस्ता और क्या महंगा। जी हाँ, जो भी भारत सरकार कहें तो जो भी GST का जो है स्लैब आ चुकी है कि किन पे जीरो परसेंट भी GST लगेगा, पाँच परसेंट लगेगा, बारह परसेंट लगेगा, अट्ठारह परसेंट लगेगा और अट्ठाईस परसेंट लगेगा। तो इस प्रोडक्ट्स के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में कि कौन से प्रोडक्ट्स पे कितना परसेंट GST लगेगा। तो अभी जो है ग्यारह बारह सौ ग्यारह आइटम्स पे ये तय कर लिया गया है कि कितने परसेंट GST लगाना है। सिर्फ छः श्रेणियों को छोड़ के बाकी सभी जो GST की दरें हैं वो लगभग तय कर ली गई हैं। तो इस वीडियो में उन्हीं के बारे में बताने जा रहा हूं कि क्या सस्ता होगा और क्या महंगा होगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जीरो परसेंट GST, यानी जिन पर नहीं लगेगा टैक्स, मतलब आपको टैक्स देना नहीं पड़ेगा। जैसे ताज़ा दूध हो गया, अनाज हो गया, ताज़ा फल, नमक, चावल, पापड़, रोटी, जानवरों का चारा, कॉन्डोम, गर्भ निरोधक दवाएं, किताब, जलावन की लकड़ी, चूड़ियाँ, ठीक है ना, गैर कीमती हो वो भी, तो इन पे आपको जीरो परसेंट GST लगेगा। लेकिन कहने के लिए तो जीरो परसेंट है, लेकिन ये अभी नहीं पता है कि मान लो ताज़ा दूध कोई अमूल का आ रहा है तो अमूल के यहाँ जो पैकेजिंग होगी उस पर तो चार्ज लग रहा होगा, जो आने जाने में डिस्ट्रीब्यूट होगा उस पर भी तो चार्ज लगेगा। तो अब ये नहीं पता कि कितना दूध हमारा सस्ता हो जाएगा, कितना अनाज सस्ता हो जाएगा। फल जो आज सेब संतरा दो किलो इतना महंगा मिल रहा है, जीरो परसेंट GST तो है, लेकिन अभी ये नहीं कह सकते कि हाँ बिल्कुल ही हमें तो बहुत सस्ता मिलने लग जाएगा। लेकिन देखने वाली बात होगी कि जीरो परसेंट GST है तो देखते हैं कितना हमें फायदा दिखता है, उसकी बात करेंगे हम एक या दो तारीख को GST आने के बाद, ताकि डिटेल में इस पे बात कर पाएं। दूसरा जो इन्होंने स्लैब बनाया हुआ है, मतलब वो पहला ही कह लो या फिर दूसरा कह लो, तो ये है पाँच परसेंट GST, पाँच परसेंट जिसमें चाय है, कॉफ़ी है, खाने का तेल है, ब्रांडेड अनाज। अब देख रहे हैं वहां पे अनाज था जिसमें छूट है, ब्रांडेड है जिसकी पैकेजिंग होती है, जैसे इंडिया गेट हो गया, चावल हो गया, मतलब जितने भी ब्रांडेड लोग हैं उस पर मिलेगा। सोयाबीन, सूरजमुखी के बीज, ब्रांडेड पनीर, कोयला, कोयला सस्ता हो गया है क्योंकि पहले सात फीसदी लगता था, पाँच फीसदी में रखा गया है। कोरोसिन जो घरेलू भोग के लिए होगा, एलपीजी, जी हाँ सिलेंडर जो आप घर में यूज़ करते हैं वो भी पाँच फीसदी रखा गया है। और आपका सोल्ट है, ज्योमेट्री बॉक्स है, कृत्रिम किडनी, हैंडपंप, लोहा, स्टील, लोहे की मृत धातुएं, कार्बन, तांबे के बर्तन और झाड़ू, ये जो है वो पाँच फीसदी में रखा गया है। अभी मैं आपको बता दे रहा हूं कि मतलब क्या जीरो परसेंट में, क्या पाँच फीसदी में, क्या बारह में, अठारह में और अट्ठाईस फीसदी में है। बाकी इसकी एक डिटेल भी बनाएंगे कि पहले क्या लगता था और अभी क्या लग रहा है ना। जैसे चाय पे पहले क्या था, कॉफी पे पहले क्या लगता था टैक्स, अभी क्या लग रहा है, तो उसमें भी एक डिटेल में एक वीडियो बनानी पड़ेगी। इसकी रिक्वेस्ट आई थी मुझे, तो इस वीडियो को मैं कर रहा हूँ। बारह परसेंट GST को देखा जाए तो जिसमें ड्राई फ्रूट्स है, जिसमें आपका बादाम होता है ना, बादाम होता है, किशमिश होता है, छुआरा होता है, वही सब होता है। ड्राई फ्रूट्स, घी आपका बारह परसेंट में रखा गया है, मक्खन, नमकीन, मांस, मछली, दूध से बने जो भी प्रोडक्ट्स हैं, और कोल्ड ड्रिंक्स हैं, फ्रोजन मीट है, अब I don't know क्या उन सब मीट होता है, बायोगैस है, मोमबत्ती है, आपका अगरबत्ती है, दतमंजन पाउडर है, चश्मे के लेंस है, बच्चों की ड्राइंग बुक है, कैलेंडर्स हैं, एलपीजी स्टोव है, आपका नट बोल्ट, पेच, ट्रैक्टर, साइकिल, एलईडी लाइट, खेल का सामान, आर्ट वर्क, ये सब 12 परसेंट GST के दायरे में रखा गया है। 18 परसेंट की बात करी जाए तो रिफाइंड शुगर है, ठीक है ना, कंडेंस्ड कंडेंस्ड मिल्क है, प्रिजर्व प्रिजर्व सब्जियां हैं, बालों का तेल है, साबुन है, हेलमेट है, नोटबुक है, जैम है, जेली है, सॉस है, सूप है, आइसक्रीम है, ये सब जो है मिनरल वाटर है, पेट्रोलियम जेली है, पेट्रोलियम कोक, टॉयलेट पेपर, ये अठारह फीसदी में रखा गया है। कुल मिला के 1211 प्रोडक्ट्स हैं जिनका GST में निर्धारण कर लिया गया है कि किन वस्तुओं पर कितना टैक्स लगाना है। और इस वीडियो में कुछ ही प्रोडक्ट्स के बारे में देख रहे होंगे, मैं आपको बता रहा हूँ। अट्ठारह अट्ठाईस फीसदी की बात करी जाए तो मोटर कार है, मोटरसाइकिल है, चॉकलेट है, ठीक है ना, कोका बटर है, फैट्स ऑयल है, आपका पान मसाला है, फ्रिज है, परफ्यूम है, डिओड्रेंट है, मेकअप का सामान है, वॉल पुट्टी है जो दीवार पे आप लगवाते हैं, दीवार के पेंट है, टूथपेस्ट हो गया, सेविंग क्रीम हो गया, आफ्टर सेव हो गया, लिक्विड लिक्विड सोप हो गया, प्लास्टिक प्रोडक्ट हो गया, रबर टायर, चमड़े के बैग, ठीक है ना, marble, granite, plaster, mica, tempered glass, tempered glass जो Mobile पे लगता है, रेजर रेजर हो गया, डिशवॉशिंग मशीन, पियानो हो गया, रिवॉल्वर हो गया, इस तरीके के जो प्रोडक्ट हैं आपको उन पे 28 फीसदी का जो है टैक्स देना पड़ेगा।
हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करिए हमारा ये चैनल और साथ वाली घंटी को जरूर बजाइए ताकि आप देख पाएं सबसे पहले हमारी Videos बिल्कुल फ्री में।